सत्रह दिन तक मोदी जी कहाँ थे? किसी मजदूर के परिवार से बात की हो तो मुझे बता दो। भगवान ना करता कोई ऐसा हादसा होता तब मोदी जी नहीं आते। लहू रोता है हिंदुस्तान के गांधी के सिंहासन पर नाथू की संतान, लहू रोता है हिंदुस्तान।
अच्छा।
2014 से इस देश में पनौती ग्रहण लगा हुआ था, 2024 में ये पनौती ग्रहण खत्म हो जाएगा। मोदी जी अमीर हो गए, देश की जनता गरीब हो गई।
राजनीति की उथल-पुथल और उसके बाद में अगर बात की जाए तो टनल से 41 मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया और उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी ने बात भी की, मजदूरों ने अपनी जो है अंदर की आप बीती भी उनको सुनाई और उसके बाद में जो मजदूरों ने कहा वो वाकई में ही हम सब भारतीयों को सुनना चाहिए। मजदूरों ने बाहर आते ही प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ की। मोदी ने उनसे सवाल किया कि अंदर डर लग रहा था क्या, तो मजदूरों ने एक बात जो कही वो सबके दिलों को छू जाएगी। मजदूरों ने कहा कि आप विदेशों से अपने भारत के लोगों को सुरक्षित ले आए, तो हम तो अपने ही देश में थे, हमें आपके ऊपर पूरा भरोसा था। लेकिन congress इसके बारे में क्या सोचती है? congress के प्रवक्ता हमारे साथ में अरुण मलिक साथ में मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं, क्या पता आज जो है तारीफ कर दें। अरुण जी, मजदूरों ने तारीफ कर दी।
मैं <clears throat> congress का समर्थन हूँ, congress का सिपाही हूँ, पचास साल से और रहूंगा मरते दम तक।
हाँ, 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 हाँ,
देखिए ऐसा है, सत्रह दिन तक मोदी जी कहाँ थे? जब टनल में मजदूर फंसे थे वो सत्रह दिन,
हम्म, हम्म, हम्म। वो लगातार हाल जान रहे थे फोन पे।
भाई टनल का प्रपोजल किसने दिया?
हम्म,
जब टनल बनती है उसका प्रिकॉशन के लिए, प्रिकॉशन के लिए भी तो कोई प्लान बी प्लान तैयार होता।
हम्म, हम्म,
भूचाल आया नहीं, बरसात हुई नहीं, तो कैसे गिर गई, धंस गई?
हम्म, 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 हम्म,
तो बी प्लान क्या था? उन्होंने ये प्लान बनते हैं ना, पहले इंजीनियर बनाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन सत्रह दिन से हमारे आपके ये पनौती जी, इन्होंने बात करी उनके परिवार।
हम्म, हम्म। गरिमा का लिहाज रखे, प्रधानमंत्री हैं वो अरुण जी।
नहीं नहीं, मैं देखिए प्रधानमंत्री हैं, देश के हैं।
हाँ, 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 आपके नहीं हैं, आपके नहीं हैं।
देखिए हम नहीं, देखिए मेरे नहीं, मेरे लिए राहुल गांधी, मेरे लिए राहुल गांधी अलग है।
राहुल गांधी कहाँ हैं? अभी आएंगे, आएंगे, नहीं आएंगे, वो तो जमाना है, बाद का वक्त है।
आए चौबीस में आए। देखिए मेरे लिए, मेरे लिए अच्छे प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे, इंदिरा गांधी थी, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, लाल बहादुर शास्त्री थे, ये लोग सबसे पुराने, ये प्रधानमंत्री।
हाँ, हाँ, bjp के एक भी प्रधानमंत्री का नाम नहीं लिया, अटल बिहारी का नाम नहीं लिया।
नहीं नहीं, मैं लेता हूँ, अटल जी का नाम लूंगा।
हाँ, नहीं लिया ना आपने, अभी नहीं लिया आपने, तमाम congress के प्रधानमंत्रियों का नाम लिया।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, देखिए ऐसा है, अटल जी का नाम मैंने लिया, अटल जी ने इनको कहा था राजधर्म निभाओ, निभाया।
हाँ, हम्म, हम्म, निभा तो रहे हैं।
मैं, मैं, नहीं, जब ये मुख्यमंत्री थे अटल जी ने कहा था राजधर्म निभाओ, नहीं निभाया, ठीक है ना।
हाँ, हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
उनकी अस्थियाँ लेके घूमते रहे, वहाँ भी इन्होंने राजनीति की। महान थे अटल जी भी, वो भी इंदिरा जी की तारीफ करते थे, और कभी भी आप,
हम्म, हम्म, आप भी थोड़ा बहुत जो है ना तो कर लीजिए प्रधानमंत्री की।
मैं नहीं कर सकता। मेरे
मजदूर तारीफ कर रहे हैं, जिन मजदूरों के ऊपर आप राजनीति की रोटियां सेक रहे हैं अरुण जी, वो मजदूर भी तारीफ।
मजदूरों की राजनीति पे ये कर रहे हैं। सत्रह दिन प्रधानमंत्री जी कहाँ थे? मजदूरों के परिवार
पुष्कर सिंह धामी वहीं पे जुटे हुए थे, मुख्यमंत्री हैं।
आप मेरी बात तो सुनिए आशा जी, मेरी बात सुनिए। मोदी जी सत्रह दिन तक कहाँ थे? जो मजदूर सत्रह दिन से टनल में थे, उनके परिवारों से फ़ोन पे बात की। एक मिनट लगते हैं इनके पास तो सारे डिजिटल इंडिया कहते हैं, मेक इन इंडिया कहते हैं। किसी मजदूर के परिवार से बात की हो तो मुझे बता दो, चैलेंज है नहीं करी। धामी साहब ने बात करी नहीं करी, मेरा चैलेंज है नहीं करी। तो जब मजदूरों ने मजदूरों को निकाला, मजदूरों ने अपने मजदूरों को निकाला जो देश का निर्माण करते हैं, मजदूर इस देश का निर्माण करता है, निर्माण करता है मजदूर, तो वो हमारे लिए रास्ता बना रहे थे। तो वो जब फंसे तो ये कहीं कोई नहीं थे, कहीं गोदी मीडिया नहीं था। दूसरा कोई होता ना तो गोदी मीडिया वहीं रहता है, इनकी ट्रोल आर्मी सारी वहीं बैठी रहती, कहाँ है सरकार, कहीं नज़र नहीं आ रही, कहीं कुछ नहीं आ रहा, कोई इनकी नज़र नहीं आ रहा। ये उनकी, देखिए आपको बताऊं, वही तीन मुस्लिम हैं जिन्होंने फिर टनल को निकाला। वो दो मुस्लिम थे जिन्होंने चंद्रयान को भी कामयाब कहा, मदुरई और शिवान, ऐसे तीन मुस्लिम हैं। ये देश के देखिए क्या है, मजदूरों ने मजदूरों को बचाया।
congress हिंदू मुस्लिम को क्यों लड़वा रही?
वो करे, ये वाह वाह ना करे, अपनी वाह वाह मत लें। अगर ये भगवान ना करता, भगवान ना करता, कोई ऐसा हादसा होता तब मोदी जी नहीं आते। मोदी जी वहाँ गए टनल पे गए।
उपराष्ट्र उपराष्ट्रपति का बयान सुना, उपराष्ट्रपति का बयान सुना आपने?
आप मेरी बात सुनिए, आप ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात।
हाँ हाँ
देश के उपराष्ट्रपति महामहिम उपराष्ट्रपति जी धनखड़ साहब, मैं सुनिए, मैं सुनिए, मैं उसी, मैं विनाश पुरुष हैं, उनके मुंह से गलती से निकले, विनाश पुरुष हैं, युग पुरुष नहीं।
हाँ हाँ, उन्होंने क्या बोला आपने सुना? उन्होंने बोला महात्मा महात्मा होंगे, मोदी युग पुरुष हैं। हाँ, देखिए, हाँ, हम्म
देखिए धनखड़ साहब उपराष्ट्रपति इस देश के और मोदी से ऊंचे पद पे हैं।
हम्म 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 बिल्कुल, हम्म
मोदी जी उनसे ऊंचे नहीं, मोदी से ऊंचे हैं। ये चाटू चाटूकर्ता वाला बयान है, मैं इसका कड़ा विरोध करता हूँ।
हम्म हम्म मतलब congress ने तारीफ नहीं करना है, congress ने विरोध करना है, तो दुनिया कोई भी जो है मोदी को अच्छा ना बोले, जो मोदी को अच्छा बोले वो congress का दुश्मन।
देश के महामहिम उपराष्ट्रपति जी हैं, मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा। नहीं congress नहीं, नहीं ये जो गलत चीज़ है। देखिए महात्मा देखिए महा देखो नहीं नहीं, महात्मा गांधी राष्ट्रपिता थे, महात्मा गांधी महापुरुष थे, महापुरुष हैं, महापुरुष रहेंगे। और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी से ऊंचा इस देश में कोई व्यक्ति नहीं।
हम्म,
लाखों आदमी जेलों में बंद हो जाते थे महात्मा गांधी की एक आवाज़ पे, जब वो अपना अहिंसा का आंदोलन चलाते थे, उन्होंने गोली देखिए लाखों लोग उसमें सुनिए सुनिए सब सुनिए, भगत सिंह ने फांसी चूमी, माफी नहीं मांगी, वीर सावरकर की तरह फांसी चूमी भगत सिंह ने, वो गांधी जी के कहने पे लाखों लोग जेलों में चले जाते थे और आज भी लाखों लोग मेरे समेत मिला के आज भी महात्मा गांधी जी के जान दे सकता हूँ और उनके लिए आप शब्द नहीं सुन सकते।
हाँ, बाहर आ जाते थे। भगत सिंह क्यों नहीं आए थे, राजगुरु क्यों नहीं आए थे? हाँ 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 हम्म।
हमारे राष्ट्रपिता हैं, इनसे बड़ा ना कोई है ना कोई होगा। उन्होंने हमें ये बोलना उन्होंने सिखाया। ये आज़ादी जो है ना हम बोल रहे हैं, ये उनकी देन है। सीने पे गोली खाई हे राम का, मैं सुनिए ना, मैं आपको आगे सुन लीजिए।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री का बयान सुना आपने? हाँ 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 हम्म,
हे राम कहा का गोली खाई, ये गोली मारने वाले, ये गोली मारने वाले। आपको गाना सुनाया पहले मैंने, तो आप गाना सुनिए।
नहीं सुनाया, सुना दीजिए।
लहू रोता है हिंदुस्तान। आशा जी गौर करिएगा इस पे।
सुन रहे हैं।
लहू रोता है हिंदुस्तान, लहू रोता है हिंदुस्तान, लहू रोता है हिंदुस्तान, के गांधी के सिंहासन पर, के गांधी के सिंहासन पर नाथू की संतान। लहू रोता है हिंदुस्तान, लहू रोता है हिंदुस्तान, के गांधी के सिंहासन पर, के गांधी के सिंहासन पर नाथू की संतान। लहू रोता है हिंदुस्तान। लहू के आंसू रो रहा है लोग। बेरोजगारी है, अत्याचार है, महिलाओं को निवस्त्र घुमाया जा रहा है, तो ये विनाश पुरुष के काम हो रहे हैं।
हाँ,
ये विनाश पुरुष, युग पुरुष, ये विनाश पुरुष है, ये विनाश पुरुष का ये काम है।
विकास पुरुष है
पंद्रह साल से मणिपुर हो रहा है, बेरोजगारी है, अत्याचार। और आगे आपको बता दूं, चौबीस में पांचों राज्य के चुनाव उसमें ये साफ है।
modi, चौबीस में modi, हाँ, बोल दीजिए।
हाँ, नहीं सुनिए, वो नहीं modi जी साफ है, नहीं modi जी नहीं बोल सकते, चौबीस में साफ नहीं, नहीं चौबीस में राहुल जाएंगे।
सपने में आते हैं modi आपके। हाँ
मेरे सपने में नहीं, मेरे सपने में राहुल गांधी जी आते। पता है आपको, पता
राहुल जी क्या कहते हैं, बचा लो, कुछ ऐसा बयान दे दो।
देखिए आपको, देखिए आपको मैं बताया, चंद्रयान था ना, चंद्रयान से मैंने बताया तो नहीं आपको मैंने, चंद्रयान से भविष्यवाणी हुई है।
हाँ हम्म,
बताऊं क्या भविष्यवाणी, बता दूं?
हाँ बताइए बताइए।
चंद्रयान पे आशा जी आपके चैनल पे सुनिएगा, दहशत मत आइएगा, हैं ठीक है, और दिखाइएगा भी।
ना बिल्कुल नहीं आएंगे, हम क्यों आएंगे। हाँ हाँ हाँ
चौबीस में चंद्रयान से भविष्यवाणी हुई है कि दो हज़ार चौदह से इस देश में पनौती ग्रहण लगा हुआ था।
अच्छा,
दो हज़ार चौदह से इस देश में पनौती ग्रहण लगा हुआ था। दो हज़ार चौबीस में ये पनौती ग्रहण खत्म हो जाएगा।
हम्म,
पनौती ग्रहण खत्म।
ये तो नतीजे अभी बता देंगे।
मैं बता तो रहा हूँ, चौबीस दो हज़ार चौबीस में धर्म पे राजनीति नहीं होगी, धर्म पे वोट नहीं देंगे लोग।
हम्म,
चौबीस में बेरोजगारी पे वोट देंगे, महंगाई पे वोट देंगे, महिला अत्याचारों के खिलाफ वोट देंगे लोग।
हम्म, हम्म,
ये तीन चीज़ें चलेंगी, क्योंकि तिरंगा है ना, तो ये महिला का सम्मान उन्होंने नहीं किया, बेरोजगारी दूर नहीं करी, महंगाई दूर नहीं करी, इन तीन चीज़ों पे आए थे, आए थे, तो वो महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा रहेगा।
हम्म, हम्म। सत्तर साल से congress भी तो कहती थी हम गरीबी को दूर करेंगे। congress इंदिरा के टाइम से बोलती थी, हुई थी क्या गरीबी खत्म?
गरीबी की हमने ये सत्तर साल में बना नहीं, सब कुछ बना।
हम्म, दस साल में बना के दिखा दिया modi ने बहुत।
ये तो modi जी अमीर, modi जी अमीर हो गए, देश की जनता गरीब हो गई।
अमीर मोदी जी हुए हैं, गरीब हुई है देश की जनता।
कैसी बातें करते हैं।
मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ।
हाँ, मतलब modi जी modi जी किसको देंगे आप?
modi जी आठ आठ हज़ार के देखिए देखिए जी,
अरुण जी मानिए, किसको देंगे modi जी? कपड़े अच्छे पहनते हैं, एक प्रधानमंत्री है, पहन कपड़े तो पहन सकते हैं अच्छे।
हाँ।
आपको कपड़े पहनने से भी दिक्कत है congress?
देखिए, मैं वही तो कह रहा हूँ, modi जी अमीर हो गए, देश की जनता गरीब हो गई।
हम्म हम्म
modi जी आठ हज़ार के करोड़ के प्लेन में चलते हैं, जनता तो कहीं चलती नहीं।
हम्म हम्म
जनता, अब modi जी दस लाख का सूट पहनते हैं, दो लाख के शू पहनते हैं, डेढ़ लाख का पेन लटका के चलते हैं।
हम्म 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 हम्म
modi जी अमीर हुए ना, देश की जनता गरीब जो चार सौ रुपये किलो टमाटर ले रही है नहीं ले पा रही, चार सौ रुपये किलो अदरक है नहीं ले पा रही, धनिया चार सौ रुपये नहीं ले पा रहे।
हम्म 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 हम्म
गरीब छोटी रसोई हो गई है, गरीब गरीबों की रसोई छोटी हो गई है। दाल खाते हैं दो सौ रुपये दाल है।
हम्म
जो महिला है ना, अब तो महिला है, घर का सिलेंडर खोलते हैं आंखों में आंसू होते हैं, वो साढ़े नौ सौ रुपये का सिलेंडर।
हाँ,
जब कढ़ाई रखते हैं ना गैस पे तो दो सौ रुपये किलो तेल डालते हैं तो आंखों में आंसू आते हैं, यार कैसी सरकार चली।
हाँ, हाँ,
तो अब लोग ऐसी सरकार को दरकिनार कर देंगे चौबीस में। ये दोबारा ये दो थे, ये दो ही रहेंगे।
चौबीस में बदलाव, हम्म हम्म हम्म, दो बंदे ही रहेंगे, modi और योगी।
पहले दो थी ना इनके साथ, दो सीटें ही रहेंगी, दो सीटें भी, दो सीटें रहेंगी। पता है किनकी, मैं भी बता दूँ थोड़ा, मुझे कई लोगों ने बताया, जैसे आपके ये क्या बोलते हैं ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, क्या है नाम उनका, नितिन गडकरी, उनके लोगों ने कहा कि हम congress से समर्थन करेंगे।
हाँ, हाँ, हम्म, नितिन गडकरी जी। हाँ, अच्छा, हाँ, बहुत सारे खुफिया सूत्र रखे हुए हैं आप।
हाँ, उनके कई दो, दो लोग भी आए। हाँ, वो वही दो लोग कहेंगे हमने congress को वोट देना है, congress को जिताना है, इनको भगाना है।
हाँ, हम्म,
तो दो हज़ार चौबीस में साफ है बिल्कुल पूरी तरह से।
हम्म। जी, धन्यवाद अरुण मलिक जी। तो देखिए, उपराष्ट्रपति का बयान भी जिस तरीके से आया और लगातार राजनीति में क्या हो रहा है हम हम आपको दिखाते रहते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं राजनीति के बारे में, हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।